नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग गोयल स्वागत करता हूं आपका star investor and trader channel में। फ्रेंड्स, हमने लास्ट के टू वीडियोस में कवर किए हैं बेस मेटल्स के एल्यूमिनियम और कॉपर के बारे में। तो दोस्तों, हमने बात की थी कि कॉपर और एल्यूमिनियम की इंडस्ट्रियल डिमांड क्या है, कंजप्शन क्या है और क्या एमसीएक्स पे कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन क्या है along with the application and characteristics of both metals. तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा third metal, most important commodities uh, which is used by the human from last 5000 years, यानी कि 5000 सालों से इस कमोडिटी का यूज हो रहा है। uh, तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि uh, कौन-कौन से बड़े टॉप कंट्रीज़ हैं जो एक्सपोर्ट करती हैं, कौन सी टॉप कंट्रीज़ हैं जो इंपोर्ट करती हैं, कौन सी टॉप कंट्रीज़ हैं जहां पर कि कंजप्शन सबसे ज़्यादा है। तो हम आज के इस सेशन में कवरेज करेंगे लेड कमोडिटीज़ के बारे में और एमसीएक्स प्लेटफॉर्म पे मैं आपको ट्रेड करके भी दिखाऊंगा कि लेड कमोडिटीज़ कैसे ट्रेड होती है और कैसे आप मार्जिन चेक कर सकते हैं, which is most important thing when you are entering into the future segment. So friends, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियोस आप तक हमेशा पहुंचती रहे। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ, लेट्स मूव. तो चलिए बात करते हैं MCX Lead के बारे में। तो सबसे पहले हम कवर करेंगे एप्लीकेशन के बारे में। एप्लीकेशन में लेड जो है principally use for manufacturing batteries, जैसा कि आप सब जानते होंगे कि बैटरीज में सबसे ज्यादा यूज होता है लेड का। Most sustainable and recycle commodity, तो सबसे ज्यादा सस्टेनेबल यानी कि इसकी लाइफ जो है वो बहुत लंबे समय तक लेड चलता है, राइट। इसका लाइफ लंबे समय के लिए इसका लाइफ है, लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट कमोडिटी है और रिसाइकलेबल कि अगर हमने इसको यूज कर लिया और उसके बाद फिर से रिसाइकल किया तो तब भी लेड का यूज किया जा सकता है। आपको लेड जो है ब्लू ग्रे मेटल में मिलेगा हमेशा, जो इसका कलर रहता है ब्लू ग्रे मेटल का। और आपको एक और बात बताना चाहूंगा, लेड जो है वो आपको जिंक, कॉपर और सिल्वर में वहां पे भी ये मिक्सिंग के रूप में मिलता है। इसकी मात्रा बहुत मात्रा, बहुत बड़ी मात्रा पाई जाती है। I mean to से कि जहां जिस खदान से जिंक, सिल्वर या कॉपर के मेटल्स निकलते हैं, कमोडिटीज निकलती हैं, वहां पे लेड की मात्रा भी उन्हीं में से जो है वो निकाली जाती है। तो more than 80% used lead remain recyclable. इसका क्या मतलब हुआ कि 80% जो मार्केट में आपको लेड मिलेगा वो रिसाइकल किया हुआ मिलेगा। जैसा कि मैंने हमने आपको शेयर किया कि मोस्ट सस्टेनेबल और रिसाइकलेबल कमोडिटीज है, लेड की एक बहुत बड़ी खूबी है, उसका बहुत अच्छा कैरेक्टर है लेड का, जो उसकी प्रॉपर्टी है वो ये है कि जब लेड को रिसाइकल किया जाता है तो उसके जो कंटेंट होते हैं वो बिना उसकी कंटेंट के लूज हुए जब वो रिसाइकल किया जाता है तो वो सेम फंक्शनिंग करता है अपना। यस, सो नेक्स्ट चलते हैं कि कौन-कौन सी टॉप प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं और कौन सी टॉप इंपोर्ट कंट्रीज हैं। तो top producing countries across the world China, Australia और यूनाइटेड स्टेट्स हैं। तीन कंट्रीज जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करती हैं, जिनके पास सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। टॉप एक्सपोर्टिंग कंट्रीज की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम और जर्मनी, तीन टॉप एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करती हैं लेड का। अब आप सोच रहे होंगे कि यूनाइटेड स्टेट जो है टॉप प्रोड्यूसिंग कंट्री है तो वो एक्सपोर्ट क्यों नहीं करती? क्योंकि यूनाइटेड स्टेट में कंजप्शन भी हायर साइड पे है, बल्कि जितना यूनाइटेड स्टेट प्रोडक्शन करता है उसका डेढ़ गुना उसे इंपोर्ट करना पड़ता है। देखिए, टॉप इंपोर्ट कंट्रीज में भी यूएसए का नाम आ रहा है, यूनाइटेड स्टेट का नाम आ रहा है और इंडिया और जर्मनी का भी आ रहा है। तो इंडिया में अगर हम बात करें कि इंडिया में आज की डेट में जो प्रोडक्शन है वो 10 से 15% हो पाती है जितना उसका खपत है। तो 85% से ज़्यादा जो हम लेड है इंडिया वो इंपोर्ट करता है दूसरी कंट्रीज से। तो इंडिया जो है वो सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्ट कंट्रीज है लेड लेड में। उसके बाद जर्मनी जो थर्ड इंपोर्ट जो है कंट्री है। नेक्स्ट चलते हैं एमसीएक्स फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के बारे में। देखिए, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन जो है वो जैसा कि हमने एल्यूमिनियम में कवर अप किया था, ट्रेडिंग यूनिट पाँच मैट्रिक टन यानी कि 5000 kilogram, one metric ton is equal to one thousand kilogram. तो ट्रेडिंग यूनिट यहाँ पे पाँच मैट्रिक टन का है। कोटेशन वैल्यू की बात करें तो वन के जी का आपको प्राइस देखने को मिलेगा जो स्क्रीन पे मिलेगा, राइट। तो जो प्राइस आप एमसीएक्स प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं वो वन के जी का प्राइस है। आज की डेट में अप्रोक्सीमेटली लेड का जो भाव चल रहा है वो एक सौ पचासी रुपये के आसपास चल रहा है। मैक्सिमम ऑर्डर साइज आप 100 मैट्रिक टन का एक ऑर्डर में मैक्सिमम ऑर्डर लगा सकते हैं। अदर अगर आप 101 मैट्रिक टन का ऑर्डर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं लगेगा। तो आप 100 मैट्रिक टन का मैक्सिमम ऑर्डर साइज लगा सकते हैं as decided as per the exchange. Tick size की बात करें तो पाँच पैसे का टिक साइज रहेगा।
यानी कि मिनिमम मूवमेंटेबल वैल्यू एक सौ पचासी रुपये अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे भाव लेके चलते हैं लेड का, तो एक सौ पचासी रुपये पाँच पैसा ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगा one eighty four rupees ninety five पैसा। इनिशियल मार्जिन की बात करें तो 8% का इनिशियल मार्जिन से आप MCX platform पे अपना पोजीशन बना सकते हैं। तो करीबन करीबन नौ साढ़े नौ लाख रुपए का कमोडिटी है, जिसके लिए सिर्फ आपको seventy seventy five thousand rupees pay करने हैं और आप अपना पोजीशन कैरी कर सकते हैं, जो भी आप एक्सपायरी चूज कर रहे हैं। एक्सपायरी की अगर हम बात करें तो last day of the month जो है आपको एक्सपायरी देखने को मिलेगा। अगर last day of the month अगर छुट्टी रहेगा, हॉलीडे रहेगा, तो एक दिन पहले जो है एक्सपायरी देखने को मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि एक्सपायरी जो है अगर लास्ट डे हॉलीडे रहेगा तो आपको एक दिन पहले ही एक्सपायरी देखने को मिलेगा। डेली प्राइस रेंज, देखिए हर कमोडिटी का डेली का एक प्राइस रेंज होता है कि वो किस रेंज में कहाँ तक मूव कर सकता है। तो पहला जो मूवमेंट रहेगा वो चार परसेंट तक हो सकता है। चार परसेंट चाहे अपसाइड लीजिए चाहे डाउन साइड लीजिए। तो नेक्स्ट जो है रिलैक्सेशन मिलेगा वो छः परसेंट तक, और उसके नेक्स्ट जो कैपिंग रहेगी वो रहेगी नौ परसेंट पे जाके। तो नौ परसेंट पे जाके पहली फ्रीज जो आप देख, देखने को मिलेगी चार परसेंट, छः percent and it's respectively to nine percent. तो नौ परसेंट का एक दिन में आप मूवमेंट देख सकते हैं लेड में, आ, आ, जब भी मार्केट हाईली वॉलेटाइल आपको देखने को मिलता है। तो हमने इस आ, वीडियो में एक एग्जांपल भी लिया है कि आप अगर लेड के अंदर पोजीशन बनाते हैं करंट मार्केट प्राइस के आसपास या स्पॉट प्राइस के आसपास, तो आप इसमें कितने रुपीस का मूवमेंट मूवमेंट पे आपको कितना गेन या लूज होगा। तो हमने एक एग्जांपल लिया है जिसमें हमने बाय लेड दिखाया है one, one lot at the rate one eighty five rupees, this one one eighty six पे मैंने उसको सोल्ड कर दिया। लॉट साइज जैसा कि आप जानते हैं पाँच हज़ार किलोग्राम, स्पॉट प्राइस हमने लिया है वन एटी फाइव रुपीज़। तो बाय वैल्यू मेरी टोटल हो गई nine lakh twenty five thousand rupees, sell value nine lakh thirty thousand rupees. तो मुझे नेट प्रॉफिट जो इस पोजीशन में मिलता है that is five thousand rupees. तो पाँच हज़ार रुपये का नेट प्रॉफिट अगर एक रुपये लेड में मूवमेंट आता है, राइट, तो आपको I hope इस एग्जांपल से ये क्लियर हो गया होगा कि दस पैसे की मूवमेंट से आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अप डाउन देखने को मिलेगा। तो एक रुपये का मूवमेंट हुआ तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का नेट अप डाउन देखने को मिलेगा। तो ये आ, हमने सिंपल जो है स्पेसिफिकेशन कवर की है।
सो फ्रेंड्स, हमने ईच एंड एवरी सिंगल जो पॉइंट है लेड कमोडिटी से रिलेटेड वो हमने इस वीडियो में कवर किया है। अगर कोई भी पॉइंट है आपको लगता है कि जो इसमें कवर होना चाहिए था वीडियो में और वो रह गया है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में टैग करें ताकि मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर वो चीज़ शेयर करूँ, वो पॉइंट आपसे डिस्कस कर सकूँ। तो आज के इस वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you so much.